नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm आज की बड़ी अपडेट में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Bihar Anm और स्वास्थ्य विभाग से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती के लिए क्या फैसला लिया गया है और इसकी एग्जाम की प्रक्रिया कब तक निर्धारित की जाएगी और एग्जाम कब से शुरू होगा और इस भर्ती को कब तक पूरा किया जाएगा। साथ ही साथ इस भर्ती को पूरा होने के बाद नई वैकेंसी का जो विज्ञापन है वो बिहार सरकार के द्वारा आखिरकार कब तक लागू किया जाएगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि इसी तरह की जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों बिहार स्वास्थ्य विभाग के द्वारा Bihar Anm 10709 भर्ती की जो प्रक्रिया है उसको पूरा करने का जो निर्देश है वो जारी हो चुका है और आयोग Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में बस कुछ ही दिनों में आपको नोटिस जारी करके बहुत बड़ा फैसला सुना सकता है, क्योंकि Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में लगातार अभ्यर्थी यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिरकार इसमें एग्जाम कब होगा। तो उन छात्रों के लिए बस दिसंबर 15 दिसंबर तक 10709 भर्ती प्रक्रिया में आयोग के माध्यम से नोटिस जारी की जाएगी, क्योंकि नोटिस के माध्यम से ही सभी छात्रों को एग्जाम डेट और नई वैकेंसी के विषय में सूचना मिलेगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम के विषय में। तो जितने भी कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन किए हैं तो उन छात्रों को हम बताना चाहते हैं इस भर्ती में जो एग्जाम की प्रक्रिया लागू होगी वो 15 फरवरी तक लागू की जाएगी। 15 फरवरी तक Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम की प्रक्रिया लागू हो जाएगी और एग्जाम शुरू होगा, क्योंकि अभी आयोग नई वैकेंसी के विज्ञापन का प्रारूप तैयार करने में लगा है और नई वैकेंसी कब जारी की जाएगी इसके विषय में तैयारी कर रहा है। साथ ही साथ 10709 भर्ती प्रक्रिया को किस माध्यम से पूरा किया जाएगा और एग्जाम की प्रक्रिया कैसे संभावित की जाएगी इसका कार्य कर रहा है। अर्थात 10709 भर्ती प्रक्रिया में आपको एग्जाम की जो डेट का निर्धारण किया जाएगा वो 15 फरवरी तक मिलेगा। 15 फरवरी तक हर हाल में आपका एग्जाम 10709 भर्ती प्रक्रिया में हो जाएगा।
तो दोस्तों आपको, आपके पास केवल दिसंबर और जनवरी का महीना बचा है, क्योंकि 15 दिसंबर तक आयोग सबसे पहले छात्रों को नोटिस जारी करके एएनएम 10709 वैकेंसी के विषय में एग्जाम की तारीखों के विषय में सूचना देगा। उसके बाद 15 फरवरी तक एग्जाम की प्रक्रिया हर हाल में पूरी कर ली जाएगी और एग्जाम की प्रक्रिया पूरी होने के बाद सभी छात्रों की मेरिट तैयार की जाएगी। मेरिट की जो अधिसूचना है वो एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में लगभग 15 मार्च तक लक्ष्य निर्धारित किया गया है, अर्थात मा-, मार्च तक सभी अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है इसको पूरा कर लिया जाएगा और जैसे ही काउंसलिंग की प्रक्रिया को पूरा किया जाएगा और उसके बाद लगभग इस वैकेंसी को अप्रैल तक सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र वितरण दे दिया जाएगा। क्योंकि आप अगर देखें तो इस भर्ती के लिए आपके पास दिसंबर से लेकर लगभग फरवरी तक का समय और बचा है, क्योंकि फरवरी 15 फरवरी तक हर हाल में इसमें एग्जाम की प्रक्रिया लागू हो जाएगी और मार्च में इसमें काउंसलिंग का निर्धारण हो जाएगा और जितने भी कैंडिडेट हैं काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो जाएगी तो उनका हो सकता है अप्रैल तक ज्वाइनिंग पत्र भी दे दिया जाए। क्योंकि बिहार में अब जितनी भी वैकेंसी निकल रही है उनको जल्द से जल्द पूरा किया जा रहा है। ये तो 10,709 ही वैकेंसी है। बिहार में अभी टीचर की वैकेंसी निकली थी, उसको 3 माह के अंदर ही पूरा किया गया है। तो दोस्तों ये वैकेंसी एक प्रकार से देखें एक नॉर्मल वैकेंसी है और कम मात्रा में ही निकाली गई है, तो इसलिए आयोग अब इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा करेगा और सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र का जो वितरण है वो दे देगा। आपको 15 दिसंबर तक आयोग के माध्यम से इस वैकेंसी में अधिसूचना जारी की जा सकती है और एग्जाम की भी जो प्रक्रिया है वो लागू कब की जाएगी और कैसे लागू की जाएगी, सेंटर का निर्धारण क्या-क्या होगा, इसके विषय में सूचना आपको जल्द आयोग के वेबसाइट के माध्यम से मिल जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया के बाद नई वैकेंसी का विज्ञापन कब जारी किया जाएगा। तो नई वैकेंसी का विज्ञापन आपको जैसे ही एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम हो जाएगा तो एग्जाम की प्रक्रिया होने के बाद लगभग फरवरी में ही आपको नई वैकेंसी का विज्ञापन देखने को मिल सकता है, क्योंकि आयोग, आयोग के माध्यम से जारी की गई नोटिस के अनुसार अभी भी बिहार में लगभग 1.5 लाख यानी 1.5 लाख पद स्वास्थ्य विभाग में अभी भी रिक्त हैं। अर्थात स्वास्थ्य विभाग में 1.5 लाख पदों को आयोग के माध्यम से भरा जाना है, जिसका विज्ञापन जो होगा वो 10,709 भर्ती प्रक्रिया में एग्जाम पूरा होने के बाद ही जारी किया जाएगा। तो फर-, 15 फरवरी तक एग्जाम की जो प्रक्रिया है वो 10,709 भर्ती की वो हर हाल में पूरी की जाएगी।
और हो सकता है फरवरी में ही आपको विज्ञापन देखने को मिले। जो डेढ़ लाख वैकेंसी है, इस वैकेंसी का विज्ञापन आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, जितने भी कैंडिडेट हैं, अगर उनका सिलेक्शन दस हज़ार सात सौ नौ भर्ती प्रक्रिया में ना हो तो आपके पास एक और वैकेंसी अभी आने वाली है जो बिहार स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से जारी की जाएगी। इसमें आपको दस हज़ार सात सौ नौ वैकेंसी से ज़्यादा पद देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ इसमें भी आपको तैयारी करने का मौका मिल जाएगा। और दोस्तों, एक बात और इस बिहार सरकार के द्वारा जारी की गई है कि स्वास्थ्य विभाग का जो सेवाओं का विस्तार है उसमें 1800 करोड़ खर्च किए जा चुके हैं। प्रदेश में जल्द ही स्वास्थ्य सेवाओं का विस्तार होगा। साथ ही इन्हें मजबूती प्रदान करने के लिए एक साथ कई योजनाएं भी प्रारंभ की जा, जा चुकी है। इन्हें मजबूती प्रदान करने के लिए एक साथ कई योजना चल रही है। सरकार ने राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं के विस्तार के लिए लगभग सत्रह सौ चौवन करोड़ रुपए स्वीकृत भी किए जा चुके हैं और राशि खर्च पर मंत्रिमंडल ने भी अपनी अस्वीकृत दे दी है। तो दोस्तों, एक प्रकार से देखा जाए कि बिहार सरकार लगातार स्वास्थ्य विभाग को मजबूत करने का प्रयास कर रही है। ऐसे में 1800 करोड़ स्वास्थ्य सेवाओं को मजबूत करने के लिए ये जारी हो चुके हैं और ये खर्च भी किए जा चुके हैं। साथ ही साथ दस एक हज़ार पंद्रह स्वास्थ्य उपकेंद्र बनेंगे और साढ़े तीन सौ अन्य अस्पताल बनेंगे। तो एक जो बिहार सरकार का लक्ष्य निर्धारित किया गया है कि मतलब अभी भी बिहार में लगभग एक हज़ार पंद्रह नए उपकेंद्र बनेंगे। अगर नए उपकेंद्र बनेंगे तो उन पर जो स्वास्थ्यकर्मी हैं उनको भी ज्वाइनिंग मिलेगी। तो देखा जाए एक हज़ार पंद्रह उपकेंद्रों के माध्यम से नई वैकेंसी जो आएगी उसमें उपकेंद्रों में में जितने भी अभ्यर्थी होंगे उनकी तैनाती की जाएगी। साथ ही साथ अगर देखा जाए तो सरकारी जो अस्पताल है वो साढ़े तीन सौ अस्पतालों को स्वीकृति भी मिल चुकी है। अगर साढ़े तीन सौ अस्पताल इस दो हज़ार चौबीस में तैयार हो जाएंगे तो जो वैकेंसी आएगी उसी के माध्यम से उनमें ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो दोस्तों, बिहार सरकार लगातार स्वास्थ्य विभाग में नए-नए परिवर्तन कर रही है और नई-नई नौकरी के अवसर सभी छात्रों को प्रदान कर रही है।